तो हेलो दोस्तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप वाइरिंग डायगराम 3D में कैसे ड्रॉ कर सकते हो मतलब कभी भी घर का वाइरिंग करना चाहते हो तो आप पहले उसका ड्रॉइंग करके ले उससे क्या होगा कि आपका इंस्टालेशन इजी जाएगा और वाइर कहां पर जोड़ना है कैसे जोड़ना है वह आपको आसानी से समझ में आएगा जब आप ड्रॉ करेंगे तो भी आज अभी मैं आपको बताऊंगा कि आप 3D डायगराम कैसे ड्रॉ कर सकते हो फोर फोर फॉर्लाइटिंग इस्टालेशन फॉर पड ए लेक्रिक्रीटिंटालेशन। तो म्य उसमें आभ मैं इस इसमें कहके इंट्रॉल करना चाहता हूं मैं आपको बता दूं यह आपका फैन यह आपका ट्यूब और यह आपका एक्जोस्ट फैन तो मैं अपने घर में पाच फैन दो टूब लाइट एक एक्जोस्ट फैन और लैंप दो लैंप दो लैंप और एक सौकेट और ने हाँ सौकेट एक बिठाना चाहता हूँ मैं अपने रूम में तो मैं उसको 3D डाइगरम करेंच से निकलतू मैं आपको बता दूँ तो आप स्टार्टिंग में क्या करने का है आपको आपको एक ऐसे लाइन मार के लेना होगा बतला सीधा लाइन मार के लो ठीकी में फिर से निकलतू इस प्रकर से आप लाइन मार के लिया तभी आप क्या करे ये 30 डिग्री लो और ये 30 डिग्री लो मतलब मार करके रखो और 30 डिग्री लेके आप यहाँ पर पूरा लो ऐसा और यहाँ पर ऐसा लो तो उसके बाद आपको क्या करना होगा आपको दिवारे बनाने होगा इस प्रकर से ड्राइंग थोड़े अच्छी नहीं है तो आप मैं जैसे बोलता हूँ इसा आप ड्रॉव किजएगा यह आपका रूम हो गया मतलब एक रूम का तो दिखिए आप स्केल से ड्रॉव के रहे हैं तो आपका अच्छी तरह से आएगा तो इसमें मैं क्या क्या बोल एक पाच फैन दो ट्यूब लैट एक एक एग्जोस्ट फैन दो लैंप और एक सॉकिट बटाना चाहता हूँ तो यह आपका दर्वाजा तो आप कभी भी घर में जाते हों तो आपके लेट साइड में एक स्वीच रहता है तो राइट साइड में एक स्वीच रहता है क्योंकि जब आप समझे रात के अंदरे में आप घर में आगे तो आप स्वीच और लाइट ओन करने के लिए आपके दर्वाजा के पास में यह सबसर्किट मतलब का बोर्ड जहां पर आपका स्वीच यस रहेंगे तो आपका यहां पर स्वीच रहेगा कि मतलब यहां यहां से अंदर जा कि आप स्वीच को अन कर सकते हों तो उसके बाद में एक फैन बिटाना चाहता हूं यहां पर और एक यहां पर बिठाना चाहता हूं और यहां पर और यहां पर बिठाना चाहता हूं और मैं यहां पर एक बिठाना चाहता हूं फैन दो और यहां पर बीच में एक लाए टूब बिठाना चाहता हूं यहां पर एक और यहां पर एक और और क्या बोला मैं और एक्जोस्ट यहां पर मैं बिटा आना चाहता हूं तो आप इस प्रक्रश से ड्रॉप कर लिजिए गा तो यह आपका सब सरकीट है जैसे आप अपर ऐड़ करेंगे सब आइटीन को तो आपका socket का होगा, socket आपका यहाँ पर नहीं होगा, आपके इसके board के उपर रहेगा, यहाँ आपका socket, आपके घर के बाहर एक आपका energy meter रहता है, तो उसका दो line एक phase एक neutral आपके घर में जाएगा, तो phase आपके एक इसको जाएगा और यहाँ पर switches रहेंगे इन खार रहेंगा तो इनका wiring एक phase का और एक neutral का phase इसको connect होगा एक और वही phase इसको connect होगा और वही phase इसको भी connect होगा और मैं lamp को भी बिठाना चाहता हूँ न तो आप में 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 को यहाँ पर एक lamp बिठाने के total में में को दो lamp बिठाने के यहाँ पर एक और यहाँ पर एक यह phase का होगा और आप neutral भी यहीं से connect कर सकते हो और यहाँ इसको भी connect करना तो यहाँ से भी एक और यहाँ से एक neutral तो इससे क्या हो गापको फेज और albeit जाएंग और उसके बाद आपको यहां से एक फेज और एक निवृटरल आपको यहां से लेकि जाना होगा और यहां पर अपर ऑप केजेगा इसा और नुटरल भी हमें in तो उसके बाद आप इसको भी exhaust fan को भी एक phase और एक neutral connect कीजेगा दोगो इसमें समझ में आता ही कि आप कैसे join करेंगे मतले phase ऐसे जाएंगा तो इस प्रकाश से आप 3D डाइग्राम में wiring installation कर सकते हो तो आप पटी पिंसली यूज़ करके आप अच्छे drawing कर सकते हो यह आपका room का installation हो गया अगर आपको और electrical के बारे में या electronics के बारे में आपका और वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को subscribe कीजेगा मतलब subscribe बटन टे क्लिक कीजेगा तो उससे क्या होगा कि आपको नए नए वीडियो मिलते जाएंगे electrical या electronics के बारे में और आपको वीडियो पसंद आप लाइक भी कीजेगा धन्यवाद